बिग बॉस के घर में अविनाश के साथ या अविनाश ने जो कुछ भी किया इन सब से तो हम वाकिफ ही है कि किस तरीके से जो है कि बिग बॉस के घर में कल रात के एपिसोड में हमने लड़ाई रेखी जेल जानी की बात से ये मुद्दा शुरू हुआ था कि बिग बॉस ने करते क्योंकि वो शायद कहीं न कहीं एक घर के इंसान को कम करते या फिर अपना कॉंपेटिशन कम करते लेकिन बिग बॉस के घर में शायद ये दिमाग किसी नहीं लगाया और उन्होंने जेल भेजना शायद जो है कि वो सही समझा बिग बिग बॉस के शुरवाती दोर है और अभी तक लोग जो हैं कि बिग बॉस की गेम में इस तरीके से इन्वाल्व नहीं हुए है कि वो कुछ भी प्रॉफिट एंड लॉज सोचे यहां पर सब एक साथ बिग बॉस के गेम को खेलने की कोशिश कर रहे हैं जो कि मुझे लगता है कि इस डिसीजन से कही न कहीं वीकेंड का वार पर इनसे कहीं सारे सवाल होंगे क्योंकि यह एक वो बात बात पर जाके लोगों को प्रोवोक करते हैं उनको पॉंट आूट करते हैं या फिर उनपर उफ़ाते हैं कहीं तरीके से घर का माहौल बगाड रहे हैं अब तक विक बॉस के घर में एक मुझे लड़ाई करता हुआ इंसान नजर आ रहा था और वो थे रजद दलाल जो कि हर मुद्दे पर जो है कि बिना बात बहस कर रहे थे लेकिन कहीं न कहीं अविनाश ने भी उस चीज़ को अड़ाप्ट कर लिया और उन्हें लग रहा है कि बिग बॉस की घर में अगर दिखना है तो लड़ाई ही एक कुन रतना जी ने किया था कि बही मैं जेल नहीं जाओंगा हल्ला मचा दिया था और अब इसी बात को उन्हें इसी पैटन को कहीं न कहीं फॉलो करके अविनाश ने कल मुद्दा बनाने की कोशिश की कि बही जो तुम सत्रा लोग हो तुम सत्रा लोग अगर मुझे जेल भे गए इतना ही नहीं कि वह अपने आपको कंट्रोल नहीं कर पाए जिसके बाद जो है कि बिग बॉस को इंटरवीन करना पड़ा और भाई बिग बॉस को बुलना पड़ा कि अविनाश आप शान्त हो जाए और सबको फिर उन्होंने जो है कि हॉल में जमा किया और अविनाश कॉमेंट और यह भी स्टेटमेंट पास किया कि वह अविनाश जो है इस बात से उन्होंने डिनाय कर दिया क्योंकि वह काफी अच्छी दोस्त है विनाश की आपकी मुझे लगता है कि इशा और आलिस जो है कही नगेटिव दिखना शुरू हो जाएंगी क्योंकि जिस तरीके से वो अविनाश को सपोर्ट तो नहीं करती है लेकिन कहीं न कहीं उनके खिलाफ चार लोगों में वो बात भी नहीं करती है हाला कि वो इन्हें समझाने की काफी कोशिश करती है कि भही जो तुमारा behavior है वो काफी arrogant है, rude है बिग बॉस के घर में नहीं चलेगा लेकिन अविनाश तो अविनाश है वो कहां किसी की बात मानने वाले तो ये सारी चीजों के बात जो है कि अब मैं आपको बता दू कि बिग बॉस के घर से अविनाश eliminate नहीं हुए है लाइफ फीड में हमने अभी देखा और यहां पर उन्हें जेल भेज दिया गया है मुझे लगता है कि ये कहानी में twist आया होगा, turn आया होगा जहां बाहर भेजने की जगा उन्हें confession room में बुलाया होगा और उनसे ये पूछताज, मतलब बातचीत की गई होगी आप जिस तरीके से ये पूरा behavior कर रहे हो, क्या ये national television पर valid है क्योंकि आप बिग बॉस के घर में जिस तरीके से दिखते हो, आपकी एक personality बन जाती है और बिग बॉस का घर सिर्फ तीन महीनों के लिए है, बिग बॉस के घर के बाहर भी एक दुनिया है जिसे मुझे लगता है कि बिग बॉस के घर में लोग आने के बाद भूल जाते है क्योंकि आपको काम करना है, आपको industry में work करना है और अगर आप इतना aggression दिखाओगे तो industry में कोई भी आपके साथ काम करने के लिए ready नहीं होगा जिसके बाद काफिर discussion के बाद जो है कि अविनाश का elimination जो है कि रोका गया और अब वो जेल में है और जेल में जाने के बाद मैं बता दूं कि वो भी वहाँ पर लड़ाई ही कर रहे हैं मतलब वो कहते ना कि कुछ लोग ऐसे होते हैं आप उन्हें कितना भी समझा लो पर उन्हें अगर लड़ाई करनी है तो वो लड़ाई करते ही हैं और बिग बोस की जेल में जाने के बाद फिर एक बार जो है उन्होंने खाने पर मुद्दा उठाया शिल्पा जी के कहीं न कहीं वो स्टार्टिंग से एक इंसिडेंट हुआ था कॉफी वाला उसके बाद जो उनके पीछे पड़े हैं तो अब भी वो पीछे पड़े हैं और बाकी के घर वाले बोल रहे हैं भाई आप खाना खालो पूरे घर का आप खाना खालो लेकिन आप शांत रहो आप लड़ाई मत करो कल भी जब सारे लोग हंगर स्ट्राइक पे थे कोई बिग बॉस के घर में खाना नहीं का रहा था अविनाश है कैसे बन देते जो घर में खिचडी भी बना रहे हैं और मस्त मॉला वो अपनी जो बिग बॉस की पूरे दिन को काट रहे थे जहां पर जो है कि बहुत सारे लोग खुद उनके जो फ्रेंज है अलिस और इशा कही ना कहीं इस बात से अपसेट थे कि किस तरीके से वो की लोगों की बातों को नहीं मान रहे हैं और अपनी अलगी ट्रेन पकड़ कर वो जा रहे हैं तो भाई सबके लिए अगर अगर जाजा ही कुछ उसने ऐसा कर दिया हुँ जिसके बाद उसे लाना मुश्किल है तो वो बिग बॉस के घर में नहीं आता अधर्वाइस फर्स्ट वर्निंग के बाद अगर हम अभिशेग की बात कर लें प्रतीग की बात कर लें कई सारे बिग बॉस की हिस्ट्री में ऐसे अंगाम मचा रहे हैं तो जो उन्होंने पूरे दो दिन में बिग बॉस की घर में तहलका मचाया है इस पर सल्मान खान किस तरीके से अपनी राय देकर उन्हें डाटेंगे उन्हें समझाएंगे या फिर कुछ अलगी हमें सल्मान खान का रूप अविनाश के लिए सबते झाले